यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आदमी की Hungarian Army और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्तल शूटर था जितनी भी नाश्टरन चैंपियंशिट्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंट्फर्म था कि 1940 में जो उलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस शूटिंग हैंड बनाना है बेस बनाना है बेस बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस शूटिंग है सिर्फ दो साल का फक्त नाइटीन थर्टी एट में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था क्योंकि वो आर्मी में था तो एक एकसिडेंट हो गए उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनिट फट गए और वो हाथ चला गए जो उसका सपना था जो फोकस था सब खत्त उसके बस दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिन्दगी रोता रहे और कहीं जा गर गए छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकस किया हुआ तो उसको पकड़ गर गए रखिया तो उसने फोकस किया उसपे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आंड एक ऐसा हाथ जिससे उन लिफ तक नहीं सकता था एक महिने तक उसको हॉस्पिटल में इलाज चला, साथ के ले और साही एक महिने बाद और भी ट्रेनिंग शुरू करती है, साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, मतलब के 1939 में वो वापिस आया नाश्चनल चैंपियंशिप्स हो रही थी, मही पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोई शूटर्स थे वाँ पर उन्होंने जहां करके उसको कंग्राचुलेट किया आगी यार देखो, यह होता है जजबा यह होती है स्पोर्च्पेंग स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहां पर आए हो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिक कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने में आया तुम्हार साथ कॉम्पीट करने आया हूँ तुमसे लड़ने आया हूँ तैयार हो जओ और कॉम्पेटिशन हुआ बाकी सब महाँ पर जितने भी लोग थे वो कॉम्पीट कर रहे थे अपने बेस हैंड से ये गॉम्पीट कर रहा था अपने only hand से only hand से कौन जी था the man with the only hand कैरली चीट क्या लेकि वो यहां नहीं रुप गा उसका goal फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस country का नहीं इस पूरी दुनिया का best shooting hand बनाना है उसने पना सारा focus उठा कर गे डाला 1940 पे जब Olympics उने माले कि लेकिन 1940s के Olympics कैंसे जो है World War की बेस उसने अपना सारा focus उठा कर गे अपना सारा focus उठा कर गे डाल दिया 1944 में जो Olympics होने वाले थे उसके उपना सारा focus उठा कर गे डाल दिया 20 साल 1948 में उसकी एज हो चुकी थी 38 years और जो यंगर जो प्लेयर्स आते हैं निकल करके उससे compete करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिन मुश्किल नाम का यह वर्ड थाई दी उसकी डिक्सरी नी वो गया पूरे वर्ड ये बेस्ट शूटर वह था हो यो अपने बेस्ट आंड से कंपीड कर रहे था उपने अपने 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 कंपीड कर रह था और और कौन जी था वह में विद टे उनली हैंड लेकिन वो तब भी नहीन लुटा 1952 औलम्पिक्स दुबारा कॉंपीट दिया उसने और इस बार गोल्ड मेडल कौन जी था गैरली चार साल बार दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया औलम्पिक्स इस पर्टिक्लर कॉंपिटिशन में उससे पहले किसी भी एटलीट ने लगातार दो गोल्ड मेडल्स नहीं चीज़े अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ उसके पास लिस्ट होगी पहानों की कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नबी लिस्ट है उसी तरफ जिनर के पास चले जाओ उसके पास में हजार वज़े होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है सिर्फ एक वज़े होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा झाल झाल झाल